क्वेश्चन ये है कि असिस्टिव टेक्नोलॉजी कैसे हेल्प करती है बच्चों की इंक्लूजन को, समावेश को बढ़ाने के लिए कि नॉर्मल बच्चों के साथ उनकी टीचिंग लर्निंग हो सके। वैसे तो पिछले जो असिस्टिव टेक्नोलॉजी वाला वीडियो हमने देखा है कि वो किन किन बच्चों की हेल्प करती है जिनको रीडिंग में, राइटिंग में, स्पीकिंग में, लिसनिंग में, कम्युनिकेशन की चार स्किल्स है, चारों स्किल में किसी में भी प्रॉब्लम आती है तो पार्टिसिपेशन बढ़ेगी, वेरी इजी। दूसरा मैथ या कैलकुलेशन रिलेटेड प्रॉब्लम, तीसरा मोटर एक्टिविटी की जो प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करने के लिए उनकी <clears throat> जो ऑब्स्टेकल है उनको दूर करती है ये असिस्टिव टेक्नोलॉजी। तो पॉइंट वन है असिस्टिव टेक्नोलॉजी की डेफिनेशन जो पीछे पहले के वो टेक्नोलॉजी जो लर्निंग डिसेबल्ड पर्सनस या लर्नर्स को असिस्ट करती है कि वो इंडिपेंडेंट बन सकें, नंबर एक, वो टीचिंग लर्निंग में नॉर्मल बच्चों की तरह पार्टिसिपेट कर सके, नंबर तीन, क्वालिटी ऑफ लाइफ उनकी इम्प्रूव हो सके, उसके लिए जो टेक्नोलॉजी बनी है। नेक्स्ट uh, uh, तो ये पॉइंट करेगी how assistive technology helps learner to inclusive in inclusive setting और प्रमोट इंक्लूजन। एग्जाम्पल साथ साथ में होंगी, पहले पॉइंट में एक्सप्लेनेशन होगी, फिर एग्जाम्पल होगी। आप सिर्फ एग्जाम्पल को भी फोकस कर सकते हो। फर्स्ट पॉइंट है असेस टू लर्निंग मटेरियल, वो लर्निंग मटेरियल तक पहुंच पाते हैं। For example screen reader help करता है विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों की, जिनको कम दिखाई या नहीं दिखता दिखाई, तो वो डिजिटल टेक्स्ट बुक या ऑनलाइन या ब्रेल के ज़रिए टेक्स्ट तक पहुंच सकते हैं। दूसरा है participation in classroom activities, Hindi में भी साथ साथ में देख लीजिए, शिक्षण सामग्री तक पहुंच। स्क्रीन रीडर की एग्जाम्पल दी थी। कक्षा की गतिविधियों में भागीदारी, उदाहरण क्या है, speech to text. Speech to text क्या है कि आप बोलता है, लर्नर बोलता है और टेक्स्ट उसमें टाइप हो जाता है। नेचुरली कि जिसको लिखने या टाइप करने में प्रॉब्लम है तो वो सिर्फ बोलता है लेकिन टाइप हो जाता है, ऐसा सॉफ्टवेयर है। इससे कक्षा की गतिविधियों में कि वो भाग ले सकता है। बाकी बच्चे अपने हाथ से लिख रहे हैं, इनको वो असिस्टिव टेक्नोलॉजी दे दी है तो वो बोल रहे हैं और टाइप खुद हो रहा है, तो हेल्प करके वो साथ वाले अपने साथियों के साथ साथ लर्न कर रहे हैं। ऐसे ही लिखा क्या है यहाँ पर, डिसग्राफिया से पीड़ित छात्रों को अपनी प्रतिक्रियाएं बोलकर चर्चा में योगदान करने के लिए अनुमति देती हैं। नेक्स्ट है थर्ड पॉइंट, वै विकृत शिक्षण, इंग्लिश में पढ़ना मेरे ख्याल में ख़तरनाक नहीं रहेगा। पर्सनलाइज्ड, व्यक्तिगत है वो लिखा था। Personalized learning tailor the experience of individual students need promoting personalize. ये uh, हमने वो टेक्नोलॉजी uh, की थी कि uh, जैसे मैथ की प्रॉब्लम बच्चा सॉल्व कर रहा है किसी सॉफ्टवेयर पर और और वो थोड़ा पीछे रह रहा है, उसको डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा लग रहा है, वो फेल हो रहा है, तो सॉफ्टवेयर जो है इजी एग्जांपल उसके सामने, इजी सम्स उसके सामने रखेगा। तो ऐसे पर्सनल लीड है। और एग्जांपल है adaptive learning software adjust the content and difficulty level based on, वही बात है बिल्कुल। कम्युनिकेशन सपोर्ट, इंग्लिश में हिंदी में साथ में हो गया था। व्यक्तिगत और संचार सहायता, संचार सहायता में ये पॉइंट आप यहाँ से देख लीजिए। अच्छा, कम्युनिकेशन सपोर्ट यहाँ पर argumentative and alternative communication device है। वो क्या करता है, नॉन वर्बल स्टूडेंट्स को जो बिहेवियरल कम्युनिकेशन कर सकते हैं, बोल के नहीं कर सकते, उनको सिंबल और स्पीच आउटपुट देता है, है ना। कि जैसे हमने देखा था कि बच्चे को स्क्रीन पर पिक्चर डिस्प्ले हो जाती हैं, जिससे वो जो कम्युनिकेट करना चाहता है रिलेटेड पिक्चर और साथ में कुछ लिखा है उसको टच करता है तो मैसेज कम्युनिकेट हो जाता है। नेक्स्ट है इंडिपेंडेंस एंड एम्पावरमेंट। यस, यही तो चाहते थे कि वो इंडिपेंडेंट बन सके। अब वो उसको किसी पर्सन की सहायता लेने की ज़रूरत नहीं है, वो टेक्नोलॉजी पर्सन की जगह आकर उसकी सहायता करेगी, यही बात है, है ना। एग्जाम्पल इसकी क्या है कि alternative keyboard, predictive text feature, के जैसे अभी की, किया था कि आप टाइप कर रहे हो, आप ने सेंटेंस पूरा बनाना है, आपने पी एच लिखा है ना, तो उसने P H phone number, phonics जो आपका कॉन्टेक्स्ट चल रहा था उसके अकॉर्डिंग चार पाँच छः ऑप्शन दे दी कि ये आपके लिए सूटेबल शब्द बनते हैं, तो आप उसमें से सिर्फ चूज़ करोगे, क्लिक करोगे, वो टाइप हो जाएगा। तो ये प्रेडिक्टिव टेक्स्ट जो है हमारे मोबाइल पर हम अक्सर यूज़ करते हैं। जो accessible of digital resources, Hindi वाले भी देख लो, ये है स्वतंत्र और सशक्तिकरण, डिजिटल संसाधनों तक पहुंच। फॉर एग्जांपल बच्चे वीडियो कंटेंट को जो हियरिंग इम्पेयर्ड है, जिनको सुनाई नहीं देता, वो वीडियो कंटेंट को सर्च कर सकते हैं बोल के। नेक्स्ट है accommodation for learning differences. Accommodate कैसे करते हैं लर्निंग स्टाइल्स जिनके डिफरेंट हैं, यहाँ पर जाएंगे लर्निंग स्टाइल, वाक को थोड़ा सा समझ लेंगे, वी ए के, है ना। कुछ बच्चे जो है विजुअली इंफॉर्मेशन जो है, ये है क्या है कि कुछ बच्चों की इंफॉर्मेशन प्रोसेस ज़्यादा विजुअली होती है, है ना, कुछ की ऑडिटरी से होती है और कुछ की डूइंग से होती है। तो जिस बच्चे की अगर विजुअली वाले हैं तो उसको टेक्नोलॉजी विजुअल वाली ज़्यादा प्रोवाइड की जाएगी तो वो नेचुरली है कि टीचिंग लर्निंग बेटर उसकी हो जाएगी। जिसकी ऑडिटरी बेटर है, सुन के ज़्यादा समझ आता है तो उसको ये वाली ऑडियो वाली टेक्नोलॉजी और जिसको मोटर एक्टिविटी की जो है उसको समझ ज़्यादा मोटर एक्टिविटी से आती है तो उनको किनेस्थेटिक वाली जो टेक्नोलॉजी है वो प्रोवाइड की जाती है। एग्जाम्पल है टेक्स्ट टू स्पीच, आपने टाइप किया और वो जो है कंप्यूटर है बोल के आपको बता देता है आपने ये लिखा है और हाईलाइट हो जाते हैं मेन वर्ड्स। तो ऐसे जो है लर्निंग डिफरेंस जो है, बच्चा कोई पीछे रह रहा है, किसी को प्रॉब्लम है तो टेक्नोलॉजी उसकी हेल्प करके वो डिफरेंस को ख़त्म करता है। Enhancing learning engagement, virtual reality जो है, जो बच्चे विजिट फील्ड में नहीं कर सकते, उसने नेचुरल प्लेस, हिस्टोरिकल प्लेस देखना था, वो नहीं देख सकते, जा नहीं सकते, तो क्लासरूम में ही, उस थिएटर में ही वो उनको प्रोवाइड वर्चुअल रियलिटी की जाती है, जो उस प्लेस को टच करते हैं और वो उनकी स्क्रीन पर थ्री डी मॉडल पर 360 पर ऐसे लगता है कि वो असल में वहाँ पर पहुँच चुके हैं। वो जो भी चीज़ देखना चाहते हैं, जैसे गूगल मैप पर देखते हो तो वहाँ टच करते हैं और उसके बारे में इंफॉर्मेशन डिस्प्ले होती है, सुनाई भी देती है और विजुअल भी साथ में सीन भी दिखाई देते हैं। हिंदी में डिजिटल संसाधनों का हो गया, सीखने के अंतर के लिए आवास ये हो गया, सीखने की व्यवस्था को बढ़ाना ये हो गया, शारीरिक बाधाओं को तोड़ना, जिनको मोटर एक्टिविटी की प्रॉब्लम है, ब्रेकिंग डाउन एनहांसिंग एंगेजमेंट हो गया, हाँ, ब्रेकिंग डाउन फिजिकल बैरियर्स, जिनको मोटर एक्टिविटी की प्रॉब्लम है, मूव ज़्यादा नहीं कर सकते, फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं। आई गेजिंग सिस्टम से देखो के फिजिकली जो मूव इधर उधर नहीं कर सकते वो कंट्रोल कर सकते हैं कंप्यूटर को, दूर बैठे ही बोलते हैं हाय शहरी ये कर दो, है ना, जैसे आप एप्पल के फ़ोन पर करते हो वैसे, है ना, आई मूवमेंट से ही काम चल रहा है यहाँ पर, जो है डायरेक्शन है उनको फॉलो किया जा रहा है। प्रमोटिंग इक्विटी एंड इंक्लूजन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इक्विटी क्या है कि जो पीछे रह गया था उसको एक्स्ट्रा चीज़ दी गई है और उसकी सहायता से वो ऊपर उठ गया, है ना, बेटर करने लगा, तो ये इक्विटी है। ये इसको नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन भी बोलते हैं क्योंकि नॉर्मल बच्चों को ये नहीं दिया गया, लेकिन इनको दिया गया है। तो इसकी एग्जाम्पल क्या है, असेसिबल ई बुक्स हैं, एडजस्टेबल लाइब्रेरी है, पूरी नॉवल है, बुक्स हैं, तो वहाँ पर डिसेबल्ड पर्सन जो हैं इजीली उनको बुक्स मिल जाती हैं। वो बुक्स लाउड स्पीक भी करती हैं और रीडेबिलिटी की और उनकी नीड के मुताबिक एडजस्टेबिलिटी, वही रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग की जो एडजस्टेबिलिटी हो जाती है। डिफरेंशियल इंस्ट्रक्शन, अब डिफरेंशियल इंस्ट्रक्शन क्या है ये बात हो चुकी है। विभेदित निर्देशन, ये एक तरह की टीचिंग है जिसमें एक ही टीचर लेसन प्लान बनाता है लेकिन उसके स्टूडेंट जो हैं वो वैरायटी के हैं। फॉर एग्जांपल एक बच्चा, ये बच्चा एक, दो, ये नॉर्मल हैं, है ना, ये डेफ है और ये लर्निंग डिसेबल्ड है, है ना, ये ऑर्थोपेडिक डिसेबल्ड है। तो ये वैरायटी ऑफ लर्नर एक क्लास में है। तो एक लेसन प्लान बनाना, लेसन प्लान ऐसे करना कि सभी बच्चों की लर्निंग नीड, लर्निंग नीड पूरी हो सके, लेसन प्लान ऐसे बनाना, है ना, आ, तो ऐसे एग्जीक्यूट करना। तो ये टेक्नोलॉजी उसमें हेल्प करेगी। जो वो कलर वाले बच्चे हैं उनको कोई प्रॉब्लम है तो उनको उनके मुताबिक की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की जाएगी, तो वो जो है डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन हो गई ना। Assistive analyse the table deliver to meet the diverse learning needs of student of an inclusive classroom. Adaptive dream box की बात करो, automatic adjust the content and pacing base of dream box क्या है, वो मैथ uh, जो प्रॉब्लम है वो बच्चे की डिफ़िकल्टी उसकी पेसिंग के मुताबिक वो पीछे रह गया, वो इजी डिस्प्ले करता है, पीछे बात करके आए हैं वही है। Building self esteem and confidence, जब एक uh, ये वाला बच्चा, अब ये कलर कर लेते हैं, अब ये नॉर्मल था, ये नॉर्मल था, ये नॉर्मल नहीं था बच्चा, है ना, ये नॉर्मल नहीं था, इसको असिस्टिव टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की गई, तो ये फंक्शन नॉर्मल के बराबर कर रहा, तो इसकी self esteem, self esteem, esteem है ना, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और बढ़ जाएगा, यार मैं भी कर सकता हूँ, ये वाली बात है कि मैं भी काबिल हूँ, तो ये एग्जाम्पल है। Uh, कोई भी एग्जाम्पल दे दो आप, स्पीच टू टेक्स्ट की यहाँ दी हुई है। एनकरेजिंग पीयर को कोलैबोरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आत्मसम्मान सम्मान और आत्मविश्वास का निर्माण होता है, सहकर्मी सहयोग प्रोत्साहित होता है। अब क्या है, ये टेक्नोलॉजी क्या कर रही है कि इनको, ये जो बच्चे हैं डिफरेंट कलर करें, ऐसे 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 करके उड़ा देते हैं, इसको उड़ जाता है। ये वाइट बोर्ड की ये जो है अब ये ले लेते हैं रेड वाला, है ना, तो ये बच्चा इससे भी अब जो डिसेबल्ड है इससे भी बात कर सकता है, ये इससे भी कर रहा है, ये इससे भी कर रहा है, इससे भी इंटरेक्ट कर रहा है, इनसे भी कर रहा है। जो कोऑपरेटिव लर्निंग इससे पॉसिबल है, क्योंकि अब जो रुकावट थी वो असिस्टिव टेक्नोलॉजी ने दूर कर दी है। कोलैबोरेटिव लर्निंग प्लेटफॉर्म, अच्छा देखो बेस्ट एग्जाम्पल तो ऐसा सॉफ्टवेयर ही है collaborative learning platform Google work space है ना? ये जो गूगल मीट है education enable to collaborate a group project and share resources in real time real time सच में दूर बैठे भी आप ये कर सकते हो। अब दूरी इसने टेक्नोलॉजी ने दूर कर दी है। एड्रेसिंग सेंसरी सेंसिटिविटी एग्जाम्पल है सेंसरी ऐप है customize a setting allow teacher to create calming and sensory friendly space जो फाइव सेंसेस हैं uh, सुनना है देखना है uh, सूंघना है ये वाली सेंसेस है टच करना है तो ये ब्रेल वाले वो टच करते हैं ना सिक्स डॉट है उनको टच करके समझते हैं। तो ये सारी जो प्रॉब्लम है सेंसरी प्रॉब्लम है उनको दूर किया है और उन, उनकी हेल्प की है अकॉर्डिंग जैसी उसकी प्रॉब्लम थी। तो sensory friendly space in classroom ये बना दिया इसने। Supporting executive functioning skill functioning skill वो कौन सी हैं? ऑर्गेनाइजेशन टाइम मैनेज करना टास्क इनिशिएट करना कि, कि मैंने ए, कोई काम शुरू करना है कब कैसे शुरू करना है इस टेक्नोलॉजी को कैसे यूज़ करना है। माइंड मैपिंग की एग्जांपल है कि आप उसी का ये ये स्किल को डेवलप कर रहे हो आप जब माइंड मैप कर रहे हो ये है ना पहले भी दिखाई है। तो ये टेक्नोलॉजी के साथ जो है नॉट नॉर्मल पर्सन है वो इजीली माइंड मैप कर सकता है उसका थॉट डेवलप हो रहा है उसकी थिंकिंग स्किल डेवलप हो रही है हाँ। नेक्स्ट है हिंदी में भी साथ में कर ले सहकर्मी हो गया और ये हो गया आपका संवेदी संवेदनाओं को संबोधन करना हो गया है कार्यकारी कामकाज कौशल में अभी किया है जो पॉइंट और संक्रमण योजना में है सुगम होना। <laughs> फैसिलिटेटिंग ट्रांजिशन प्लानिंग ये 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 बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर समझते हैं हम for example a disabled person हैं वो टेंथ क्लास में है ना? टेंथ क्लास से अब ग्यारहवीं में जाना है ना? जहाँ कोई जॉब में जाना है है ना? जहाँ कोई हायर क्लास में डिप्लोमा में जाना है। तो यहाँ से अब स्कूल में कॉलेज में शिफ्ट कर रहे हैं। This is known as transition period transition है ना पीरियड तो यहाँ पर ये टेक्नोलॉजी हेल्प कर रही है। uh, कैसे हेल्प कर रही है? तो टूल्स एंड रिसोर्सेज प्रोवाइड कर रही है जिससे वो एक्सप्लोर कर सकते हैं ग्यारहवीं के लिए हायर एजुकेशन के लिए एम्प्लॉयमेंट के लिए जॉब के लिए इंडिपेंडेंट लिविंग उनकी बेहतर कैसे हो सकती है। तो ये टेक्नोलॉजी इसको ढूँढने में हेल्प करती है। नेक्स्ट एग्जांपल है ऑनलाइन कैरियर एक्सप्लोरेशन प्लेटफॉर्म ये वहाँ पर हमने डिस्कस नहीं किया था तो यहाँ ये न्यू एग्जांपल है।
Career one stop offer resources and assessment that help the student with disability to identify career interest, है ना? आप जॉब को ढूंढ सकते हो जो डिसेबल्ड पर्सन है। इंश्योरिंग एसेसिबिलिटी एंड ये हिंदी में भी कर ले, ये हो गया सतारवा, सुलभ मूल्यांकन सुनिश्चित करना, ये हो गया। और माता पिता के सहभागिता को बढ़ाना, ये आगे वाला पॉइंट है। इंश्योरिंग एसेसिबिलिटी, एसेसिबल असेसमेंट, है ना? तो ये अकोमोडेट कर देता है कि अल्टरनेटिव असेसमेंट प्रोवाइड करता है। फॉर एग्जांपल स्क्रीन रीडर जो है compatible assessment platform allow visually impaired student to independently complete online quiz and exam. तो जब स्क्रीन रीडर प्रोवाइड किया जा रहा है, एक बच्चा विजुअली इम्पेयर्ड है तो बाकी बच्चों के साथ ही स्क्रीन रीडर की सहायता से अपना क्विज़ है, एग्ज़ाम है, टेस्ट है, उसको बाकी बच्चों के साथ ही पूरा कर सकता है। प्रमोटिंग पेरेंटल एंगेजमेंट। अच्छा, ऐप है parent communication app like remind enable teacher to send message, update resources, parents के साथ कम्युनिकेशन कर सकती हैं कि टीचर पेरेंट्स को मैसेज भेजता है कि आपके बच्चा ऐसे ऐसे है, इसको ये ज़रूरत है, घर में इसका ये ध्यान रखिए, इसको ये टीच करने के लिए, ये एक्टिविटी करवाने के लिए इसका ध्यान रखिए। तो ये उनकी हेल्प करा, टीचर और पेरेंट के बीच में एक पुल का काम करके बच्चों की हेल्प करते हैं। फोस्टरिंग कल्चरल कॉम्पिटेंस, ये बात पीछे नहीं हुई। Multilingual translation tool allow the educator to provide instructional material and communication language in spoken. तो ये सॉफ्टवेयर ही बता रहा है कि ये मतलब एक ही टेक्स्ट है उसको डिफरेंट भाषाओं में प्रस्तुत किया जा सकता है, बच्चे को लैंग्वेज की प्रॉब्लम वहाँ नहीं आएगी। ये हिंदी वाला भी देख लें, माता पिता का हो गया, सांस्कृतिक क्षमता को बढ़ाना, लैंग्वेज को, है ना, डिफरेंट लैंग्वेज को, समावेशी नीतियों का की वकालत करता है, वो तो है ही है, ये ओवरऑल पॉइंट बनता है। इंग्लिश में है। असिस्टिव टेक्नोलॉजी, इंक्लूसिव एजुकेशन को बिल्कुल, है ना, awareness of the importance of accessibility, equity and inclusion, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इक्विटी उनकी एक्स्ट्रा हेल्प करके एसेसिबिलिटी पहुंच सकें वो लर्निंग मटेरियल तक, इंक्लूजन कि उनको लगे हाँ मैं भी नॉर्मल जैसे कर सकता हूँ, मेरा भी welcome है, मैं भी वैसे ही ही हूँ। एग्जाम्पल है accessibility standard and guide such as W C A G, हाँ, web content accessibility guideline help the ensure that digital resource and platform are accessible to individual with disability. So ये uh, वरदान है उन बच्चों के लिए जो डिसेबल्ड हैं, reading, writing, calculation, listening, speaking, motor activity की जिनको प्रॉब्लम आ रही है, अकॉर्डिंगली स्ट्रेटजी। लेकिन ये गरीब बच्चों के लिए शायद इंडिया के उन बच्चों तक कब पहुंचेगी ये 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 शायद वैसे ही है जैसे अभी तक रोटी, कपड़ा और मकान पहुंचा है। <laughs> Thank you doctor Tirath Singh, learn to actualize.